यहाँ पे हम अपनी वर्दी लेने आए हुए हैं। यहाँ पे जितने भी बैठे सबके पिताजी या तो किसान है या जवान है। कोई यहाँ पे किसी के पिताजी विधायक या कोई इंजीनियर या कोई बड़ा बिजनेसमैन नहीं है। क्योंकि हम Delhi आते हैं तो कुछ ना कुछ तो लेके जाएंगे ही। कोई हम भीख मांगने नहीं आए सरकार से कि सरकार देगी नहीं, हम अपना हक लेने आए सरकार से।
सरकार बिल्कुल गुमराह करने का काम कर रही है। बच्चों को गुमराह करेंगे तो फिर आगे इलेक्शन आवे हैं। फौज में जाने का सपना देखते हो, गरीब घर से बिलोंग करता है ना, कभी अफसर है बालक नहीं देखे, एम एल ए एम पी बालक नहीं देखे फौज में जाते हुए, हमारे जैसे नॉर्मल बालक जावे हैं।
वाराणसी से हूँ, जो कि पी एम Modi का संसदीय क्षेत्र है, मैं वहाँ से आया हूँ। हम लोग की बेरोजगारी हम लोग को यहाँ तक खींच ला रही है। जिस उम्र में हम लोग सोचे थे देश की सेवा करेंगे, पर हम लोग को यहाँ पे आके जंतर मंतर पे बैठना पड़ रहा है।
राजनाथ सिंह जी ने हमें आश्वासन दिया था कि पेंडिंग भर्तियां हैं उनको जल्द शुरू करवाई जाएंगी। दो हज़ार बाईस कंप्लीट हो गई, दो हज़ार तेईस गई, हम युवाओं के साथ आज तक कोई न्याय नहीं हुआ।
किसी की पेंडिंग पेपर है, किसी का ज्वाइनिंग लुका हुआ है।
सत्तर से अस्सी स्टूडेंटों ने खुदकुशी की है। क्यों? क्योंकि वो विवश थे। किसी के माँ बाप ने कर्जा लिया, उम्र की कमाई लगा दी उन पे, कोई तीन दिन से आया हुआ है, कोई दो दिन से आया हुआ है, भूखे प्यासे यहाँ पर बैठे हैं। सरकार हमेशा चुनावी साल आती है, जवान किसान के नारे मंचों पे लगाते हैं। सरकार जवानों और किसानों के लिए कर क्या रही है?
हमें ना ताना कैसे मिल रहा है, नकली फ़ौजी।
मार्केट में जाएंगे और फौजी क्या हाल है, हमारे ऊपर गुजरी है, क्या है कि सरकार हमें विवश कर रखी है।
अपने मंत्री के जिन- उनके ल- बच्चे तो होंगे ही ना, उन्हें बोल दिया चार बजे उठकर आ जाए ग्राउंड में, सिर्फ सात दिन ही आ जाए, पता लग जाएगा आर्मी की तैयारी कैसे होती है।
यहाँ पे हज़ारों की तादाद में युवा आज इकट्ठा हुए हैं सिर्फ एक चीज़ के लिए, जो उनकी पेंडिंग भर्ती है आर्मी में, एयरफोर्स में, जो अग्निवीर आने के बाद से नहीं हुई है। सरकार की तरफ से लगातार आश्वासन दिए गए, राजनाथ सिंह से ये बच्चे मिले भी और इनको आश्वासन दिया गया कि आपकी भर्ती होगी, लेकिन वो भर्तियां नहीं हुई, जिसके बाद आज ये युवा यहाँ इकट्ठे हुए हैं और इनका साफ तौर पर कहना है कि इस बार भर्ती लिए बिना हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे, नहीं हिलेंगे। दो हज़ार चौबीस में भी इसका परिणाम सरकार को देखने को मिल सकता है। अगर सरकार ने बात नहीं मानी तो दो हज़ार चौबीस में ये सरकार को इसका जवाब भी देंगे। और अब इनकी उम्र भी निकल गई है, इसीलिए इनका कहना है कि अग्निवीर से इनका कोई लेना देना नहीं है, ना ये उसको बुरा बोल रहे हैं ना अच्छा बोल रहे हैं। सरकार वो लेकर के आई है, वो अच्छी चीज़ है, लेकिन इनको अपनी पेंडिंग भर्ती चाहिए, क्योंकि अग्निवीर में भर्ती होने की भी इनकी उम्र निकल गई है। सरकार के लगातार आश्वासन देते हुए चार तीन से चार साल हो चुके हैं, लेकिन इनकी लेकिन इनकी भर्तियां नहीं हो रही हैं, जिसको लेकर के ये यहाँ पर डटे हुए हैं और कह रहे हैं कि अगर किसान आंदोलन की तरह भी आंदोलन करना पड़ा तो हम करेंगे, लेकिन इस बार भर्तियां लेकर ही यहाँ से ये युवा जाएंगे।
हरियाणा।
और नाम क्या है आपका?
अंकित।
तो क्या मांगे हैं आपकी सरकार से अभी फिलहाल?
हमारी मांग ये है मैम, हमारी जो है एयरफोर्स एयरफोर्स का बच्चा हूँ मैं। दो हज़ार बीस में हमारा नोटिफिकेशन, दो हज़ार उन्नीस के लास्ट में हमारा नोटिफिकेशन आया था। दो हज़ार बीस में मार्च में हमारा पेपर होना था, डेट डिक्लेयर हो चुकी थी, एडमिट कार्ड आ चुके थे, पर ये जो कोरोना कहर था ये एग्ज़ाम नहीं करवा पाया, तो हमारा जो एग्ज़ाम इन्होंने डिले कर दिया। और हमारा फिर दो हज़ार बीस में नवंबर में एग्ज़ाम हुआ था, चार पाँच छः सात नवंबर को। फिर हमारा छब्बीस नवंबर को रिजल्ट आ गया था, जिसका जो पास हो गया वो पास हो गया, उसका पी एफ टी आया था। फिर फिजिकल जनवरी में दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस में जनवरी में उसका फिजिकल आया था। और फिर फिजिकल देने के बाद फिर फेज टू के बाद हमारा मेडिकल हुआ फरवरी में। फिर फरवरी में मेडिकल होने के बाद हमारी पी एस एल आनी थी तीस अप्रैल को, इन्होंने एक महीना डिले करके इकतीस मई को हमारी पी एस एल दे दी थी। पी एस एल मतलब होता है प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट, मतलब ऑल INDIA में रैंक दी जाती है कि भाई आप कितने बच्चों में से इतनी रैंक है। वो लगभग सात साढ़े दस हज़ार बच्चों की पी एस एल आई थी, उसमें मेडिकल फिट और अनफिट वाले दोनों थे, तो तीन से चार हज़ार बच्चे अनफिट थे, उसमें लगभग सात हज़ार के आसपास बच्चे उसमें फिट थे, मतलब जिनका हम कह सकते हैं कि सिलेक्शन की कगार पर थे वे। उसमें से फिर इनरोलमेंट बननी थी, लगभग पाँच से छः हज़ार वैकेंसी ये हर साल निकालते थे, तो उसमें से पाँच से छः हज़ार इनको सेलेक्ट करने थे, सात हज़ार में से लगभग हज़ार से दो हज़ार बच्चे उसमें से निकालने थे। तो उसके बाद जो है मैम इन्होंने हमारी इन्होंने नोटिस दिया कि दस जनवरी को आपकी जो है फाइनल लिस्ट आएगी, उसमें से फाइनल निकल के नहीं। तो फिर आठ जन दस सॉरी दस जून को, फिर आठ जून को एक नोटिस आता है कि आपकी छब्बीस जून को आएगी। फिर इन्होंने छब्बीस जून को हमने पूरा टाइम वेट किया, सारा काम किया, लेकिन उसके बाद भी नहीं आई। अगले दिन सत्ताईस को भी कोई नोटिस नहीं आया। इकतीस जून को नोटिस आता है कि आपकी जो है एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन के कारण जो ज्वाइनिंग एनरोलमेंट है वो डिले है, जिसको हम फाइनल लिस्ट बोलते हैं। तो डिले के बाद हमने सोचा चलो भाई नहीं, एक एक दो महीना पाछा हो जाओगी। तो उसके बाद हर महीने ये जैसे तीस का महीना होता तो तीस तारीख को, इकतीस का महीना होता तो इकतीस तारीख को एक नोटिस डालते थे, सिर्फ सेम नोटिस, बस केवल और केवल उस पर डेट चेंज कर देते थे, एक महीना आगे बढ़ा गए। हमने पूरा एक साल वेट कराया। फिर आ जाता है दो हज़ार बाईस, हम राजनाथ सिंह राजनाथ जी से भी मिले और राजनाथ जी से भी मिले और भी बहुत माननीय राजनाथ रक्षा मंत्री राजनाथ जी से मिले, उन्होंने भी हमें आश्वासन दिया कि भाई आपकी ज्वाइनिंग जल्दी करवाई जाएगी। फिर दो हज़ार बाईस आ जाता है मैम, चौदह जून दो हज़ार बाईस को अग्निपथ डिक्लेयर हो जाती है, तो उस तक भी हमारा वही नोटिस था। तो फिर आप आपके माध्यम से ही एक मतलब सर से पूछा गया कि जो पेंडिंग भर्ती है वो क्या होगा, तो सर ने मतलब उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि जो पेंडिंग रिक्रूटमेंट है वो सारे कैंसिल हो चुके हैं, अब जो भी भर्ती होगी वो अग्निपथ के तहत होगी। मैम अब बता दो हमारा क्या गलती है इसमें, हमने तो पूरा प्रोसीजर कंप्लीट कराया था। बस
पूरा प्रोसीजर कंप्लीट करने के बाद लगभग लगभग तीन साल से आप सरकार से मांग कर रहे हैं, आपको एक साल तक डिले किया गया, दो एक महीने, दो महीने, तीन महीने, उसके बाद दो साल पहले आपको ये बताया गया है कि अब भर्ती अग्निपथ के तहत हो।
दो हज़ार बीस में जब हमारी भर्ती चल रही थी मैम, तो कोरोना के टाइम पे उन्होंने ऑफलाइन भर्ती करवाई थी। वो तो हमसे हम सीनियर थे, वो जूनियर थे, उनकी तो करवा दी ज्वाइनिंग उन्होंने दो हज़ार बाईस में जनवरी फरवरी में, लेकिन हमारे नहीं करवा पाए। हमारे जूनियरों की करवा दी लेकिन सीनियरों की नहीं करवा पाए। रैली के थ्रू भर्ती करके इन्होंने उसकी ज्वाइनिंग करवा दी। हमारी भर्ती पहले आई उनसे, लेकिन हमारा प्रोसीजर लेट करके इन्होंने उनकी ज्वाइनिंग करवा दी। उनका इतना आसान प्रोसीजर करा इन्होंने, हमारा हमने इतना इतना डिफिकल्ट प्रोसीजर कंप्लीट किया, सारे काम करे, लेकिन ज्वाइनिंग नहीं दे पाए।
तो आपको क्या लग रहा है कि सरकार गुमराह कर रही है इस तरीके से?
सरकार बिल्कुल गुमराह करने का काम कर रही है। अगर ये बच्चों को गुमराह करेंगे तो फिर आगे इलेक्शन आवे हैं।
और अभी यहाँ पे कई सारे लोगों से बातचीत करने के दौरान पता चला कि आपके सौ साथियों ने सुसाइड भी कर लिया इसकी वजह से।
बिल्कुल बिल्कुल मैम, हमारे बहुत सारे नौजवान साथियों ने इस पे नहीं सहन कर पाए तो उन्होंने सुसाइड भी किया है, तो क्या कर सकते हैं वो तो।
तो कई लोग ऐसे होंगे इनमें से जो कर्जा लेकर के पढ़ाई कर रहे होंगे।
कर्जा लेके बिल्कुल मैम, जो फौज में जाने का सपना देखता हूँ बिल्कुल ही गरीब घर से बिलोंग करता, क्योंकि कोई मतलब इतना अमीर होता तो फौज में तो शायद वो ना ही जाता, क्योंकि हमने कभी अफसर बालक नहीं देखे, कभी M L A M P बालक नहीं देखे फौज में जाते हुए, हमारे जैसे नॉर्मल बालक जावे हैं।
तो पहले किसानों के प्रति सरकार की तानाशाही, अब आर्मी के बच्चों के प्रति, तो क्या इस पर आपकी राय है कि सरकार इस तरीके से गरीब तबके को ही क्यों दबा रही है?
सॉरी मैम, मैं ज़्यादा तो किसी का नहीं मुद्दा उठाना चाहूँगा। हमारा तो सिर्फ इतना ही है कि ज्वाइनिंग करवा दो, मैं हमें सिर्फ मतलब हम इतने सक्षम नहीं है कि भाई हम दूसरों का मुद्दा उठाए, हम सिर्फ अपना ही उठा सकते हैं मैम।
लेकिन तक यहाँ पे तब तक बैठे रहेंगे जब तक सरकार बात नहीं सुनती है। जब तक सरकार आपकी बात नहीं सुनेगी आप इसी तरीके से अपनी बात मुखर होकर यहाँ पर।
कोशिश करेंगे मैम। हमारे जो भाई हैं वो बीस लगभग एक महीने से बैठे भी हैं, कहीं ना कहीं परमिशन मिल जाती है, कभी कहीं शिफ्ट हो जाते हैं, कभी कहीं शिफ्ट हो जाते हैं, तो आंदोलन तो ये लंबा चलेगा मैम कहीं ना कहीं।
शुक्रिया, शुक्रिया बात करने के लिए।
मेरा नाम आकाश है, मैं यू पी आगरा से हूँ। यहाँ पे हम अपनी वर्दी लेने आए हुए हैं, जिस वर्दी के लिए ये डेढ़ लाख युवाओं ने जो मेहनत की है, हर युवा ने कम से कम चार साल, पाँच साल, कोई कोई तो छः साल तक युवा ने महंगी, जो कि इन्होंने अपना हक मतलब हर टेस्ट इन्होंने क्वालिफाई कर रखा था। बस लास्ट फाइनल सरकार को बस इतना देना था कि इनको ज्वाइनिंग लेटर देना था, वो सरकार ने इन्हें ज्वाइनिंग लेटर ना देने के इनका हक छीन लिया है। बस उसी हक को मांगने के लिए यहाँ हम Delhi आए हुए हैं।
आपने कितने समय तक तैयारी की थी?
हम मैं दो हज़ार सोलह से तैयारी कर रहे हैं आर्मी की, जिसके लिए दिन रात, जबकि कोरोना काल में सरकार ने लॉकडाउन लगा रखा था, फिर भी ये लोग रात में बारह बारह बजे जब पुलिस सो जाती थी तब इन्होंने तैयारी की है। लॉकडाउन समय में इन्होंने फिजिकल पास किया है। एक फिजिकल पास करने के लिए लड़के को कम से कम इतनी मेहनत करनी पड़ती है कि दिन रात वो सो नहीं पाता है, और वो मेहनत पास करके फिर भी सरकार ने उसका हक छीन लिया है।
आपके पिताजी किसान हैं,
जी, यहाँ पे जितने भी बैठे सबके पिताजी या तो किसान है या जवान है। कोई यहाँ पे किसी के पिताजी विधायक या कोई इंजीनियर या कोई बड़ा बिजनेसमैन नहीं है। जितने भी लोग हैं किसान के ही बच्चे हैं।
तो अग्निवीर के प्रति आपकी क्या राय है? आपको क्या लगता है किस तरीके की योजना है? और आप चाह मतलब अग्निवीर के तहत आप नहीं चाहते हैं कि आपकी भर्ती हो, आप चाहते हैं जो पहले वाला प्रोसेस था उसके तहत ही भर्ती हो।
नहीं मैम, अग्निवीर क्या है, क्योंकि ये आई है कोई ऐसे सोच विचार करके तो नहीं लाए होगी सरकार में। अग्निवीर अपनी ही जगह है, हमारी समस्या दूसरी है। अग्निवीर से दो साल पहले हम लोगों ने फिजिकल किया जो पुरानी भर्ती के तहत थी, उस उस प्रक्रिया के तहत हम लोग सिलेक्ट हो चुके थे। अग्निवीर तो अभी आई है दो साल बाद, तो इससे हम लोगों का अग्निवीर से कोई लेना देना है ही नहीं।
आप वही आप वही कह रहे हैं कि पुरानी भर्ती के तहत आपकी भर्ती होनी चाहिए। तो हाँ, तो अब आपकी क्या मतलब कब तक आप लोग यहाँ बैठेंगे? सरकार की तरफ से कोई क्रिया प्रतिक्रिया आपको लग रहा है कि आएगी?
नहीं, सरकार से प्रक्रिया की प्रक्रिया जरूर आएगी, क्यों नहीं आएगी। जब तक उनको ऐसा मुझे लग रहा है सरकार को आज नहीं तो कल ये हक देना पड़ेगा। आज कम जनसंख्या में हम लोग आए, कल हम डेढ़ लाख में आएंगे। डेढ़ लाख में नहीं सुनेगी तो हमको अपने और साथियों को लेके आना पड़ेगा, जो हमारा परिवार पीछे खड़ा है उसको लेके आना पड़ेगा। क्योंकि हम Delhi आते हैं तो कुछ ना कुछ तो लेके जाएंगे ही, आज नहीं तो कल सरकार को देना पड़ेगा ये हक। कोई हम भीख मांगने नहीं आए सरकार से कि सरकार देगी नहीं, हम अपना हक लेने आए सरकार से। या तो सरकार इतने से ही मान जाए या और उससे लगता है कि हमें शक्ति प्रदर्शन दिखाने से वो हमारा हक देगी, तो इसके लिए हम अपना शक्ति प्रदर्शन पीछे खड़ा हुआ है, हमारे ट्रैक्टर खड़े हुए हैं, हम अपने ट्रैक्टरों को लाके यहाँ खड़ा कर देंगे।
जिस तरीके से किसानों ने आंदोलन किया था, फिर उनकी बात सुनी गई बा, बाद में,
वो किसान नहीं है, वो हमारे परिवार के ही थे, ऐसे नहीं है कि उनके वो अलग थे। हम उन्होंने ही हमें पैदा करके इस मजबूत बनाया है, किसान ही मजबूत बनाता है फौज को।
आप भी उसी तरीके से जब तक सरकार बात नहीं सुनती है उसी तरीके से आप भी प्रदर्शन करते रहेंगे जब तक आपकी मांग पूरी नहीं होती।
जी ज़रूरत पड़ी तो हमें ये भी करने के लिए आएंगे।
फिलहाल हमारा शक्ति प्रदर्शन करने का कोई इरादा नहीं है। हमारा यही है कि सरकार जब तक वो शांतिपूर्ण तरीके से हमारी बात सुने। हमारी मांग क्या है? हम कोई भीख थोड़ी मांग रहे हैं, हम हमारा हक मांग रहे हैं। दो हज़ार इक्कीस की पेंडिंग भर्ती मांग रहे हैं। हम अपना यही चाहते हैं कि सरकार शांतिपूर्ण तरीके से हमें अपना हक दे, न्याय दे। हम किसानों के बेटे हैं, हमारे परिवार वाले पता नहीं दिन रात मेहनत करके हमें इस मुकाम तक खड़े कर रहे हैं। उसके बाद इस मकाम पे आने के बाद में सरकार ने क्या क्या दिया हमें, ये कि तुम्हारी भर्ती रद्द की जाती है, नए सिरे से नई भर्तियां चालू की जाएगी। तो हम इस चीज़ से कतई सेटिस्फाई नहीं है। हमें हमारी पेंडिंग भर्ती चाहिए और हमें कुछ नहीं चाहिए, ना कोई राजनीतिक मुद्दा चाहिए, ना कुछ हमें राजनीतिक पार्टियों से हमारा कोई वो है।
आपको नए सिरे से जो नई भर्ती की सरकार बात कर रही है वो आपको नहीं चाहिए, अग्निवीर से भर्ती आपको नहीं चाहिए।
अग्निवीर भर्ती से हमारा कोई लेना देना ऐसे नहीं है, जिसको अच्छी लग रही है वो कर रहा है हम, लेकिन हमारी अग्निवीर से पहले की भर्ती है, दो हज़ार इक्कीस वाली भर्ती है, हमारी पेंडिंग भर्ती है। उसमें जो आर्मी वाले स्टूडेंट है उनका फिजिकल हो गया, मेडिकल हो गया, उनका बाकी था रिटन एग्जाम। उसमें भी एन सी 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 सर्टिफिकेट वाले जो स्टूडेंट थे उनको डायरेक्ट ज्वाइनिंग मिलनी थी। एयरफोर्स वाले बच्चे थे उनका बिल्कुल सारा क्लियर हो गया था एग्जाम वगैरह, उनको ग्रीन कार्ड मिलना था, ज्वाइनिंग लेटर था उनका। उसके बाद सबकी उनकी ज्वाइनिंग लेटर कैंसिल किया, उनका ज्वाइनिंग ज्वाइनिंग कैंसिल किया। आर्मी वाले स्टूडेंट का क्या नाम से पेपर कैंसिल किया। और हम यहाँ पर जंतर मंतर पाँच से छठी बार यहाँ पर धरना प्रदर्शन में आ गए, लेकिन मिल रहा है क्या, हर बार आश्वासन मिल रहा है, आश्वासन मिल रहा है। राजनाथ सिंह जी से मुलाकात की, उन लोगों ने उस टाइम हमें यह कहकर नकार दिया कि तुम्हारी जो भर्ती प्रक्रिया है वो जल्दी पहले की तरह शुरू कर दी जाएगी, लेकिन आज तक उस प्रक्रिया का ना तो कोई शुरुआत हुई, ना हमें कुछ न्याय मिला। तो सीधी सी बात यह है कि हमारे साथ जो खड़ा है हम उसके सपोर्ट में हैं, ना तो हमें किसी राजनीतिक पार्टी से कोई लेना देना है। बस हमारी सीधी सी मांग ये है कि हमारे शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार हमारी बात सुने, हमारे साथ न्याय करे और हमारा कोई लेना देना नहीं कि हम शक्ति प्रदर्शन करें वो करें, बस हम शांतिपूर्ण तरीके से न्याय चाहिए।
चौंसठ बच्चों ने सुसाइड भी कर लिया है इसकी वजह से।
चौंसठ बच्चे क्या हंड्रेड हमारे साथियों ने हंड्रेड से ज़्यादा जो स्टूडेंट है उन लोगों ने क्या नाम से आत्महत्या की है, क्योंकि वो डिप्रेशन में आ गए, उनके परिवार की जिम्मेदारी उनके ऊपर थी, तो उन लोगों को न्याय नहीं मिला, तो उन लोगों ने डिप्रेशन में आकर ये कदम उठाया, जो हालांकि बहुत गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। और हम जो सभी साथी हैं आज इतनी सी संख्या में आ गए, अगर सरकार ने हमारी बात नहीं सुनती तो नेक्स्ट टाइम और ज़्यादा तादाद में हम यहाँ आएंगे, लेकिन हम हमारा कंटिन्यू संघर्ष जारी रखेंगे जब तक सरकार हमारे साथ न्याय नहीं करती।
जब तक सरकार बात नहीं सुनेगी आप इसी तरीके से आ, आ, अपनी बात रखेंगे सामने और इसी तरीके से मुखर होकर अपनी बात पर खड़े रहेंगे जब तक भर्तियां आपको नहीं मिल जाती हैं। आपका क्या नाम है,
मैम मेरा नाम अरविंद है मैम, मैं पंजाब होशियारपुर ज़िले से आया हूँ मैम।
कहाँ से हैं आप? तो आप बताइए कि किस तरीके से इससे पहले भी आपकी बातचीत हुई है सरकार से, राजनाथ सिंह से, तो क्या उन्होंने कहा और किस तरीके से अभी आप दोबारा से ये मुद्दा लेकर के आए हैं, तो सरकार कैसे गुमराह कर सकती है?
जी मैम, जी मैम। मैम पहली बात तो ये मेरे साथ नहीं है, मेरे दोस्त आए थे जो यहाँ के साथी हैं, वो आए थे इधर। तो उन्होंने जब बोला था कि भाई प्रदर्शन ऐसे कर रहे थे, उन्होंने बुलाया था कि हाँ कि आपका होगा पेपर, तो उन्होंने लिखती भी बयान भी दिया कि हाँ आपका पेपर होगा, हमारे पास कोई कटिंग भी है। तो उन्होंने बस जैसे आप देख सकते हो हमारी कटिंग है,
ये मैं मैं दिखाता हूँ, ये ये हमारे पास अखबार की कटिंग है जिसमें हमने माननीय राजनाथ सिंह जी को मतलब आठ आठ अप्रैल को माननीय सांसद नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल के जी के साथ आके ज्ञापन सौंपा था। तो राजनाथ सिंह जी ने हमें आश्वासन दिया था कि राजस्थान में जो भी पेंडिंग भर्तियाँ हैं, जो भी आर्मी की पेंडिंग भर्तियाँ हैं, उनको जल्द शुरू करवाई जाएंगी। आपको मैं कटिंग दिखाना चाह रहा हूँ, ये जो क्या नाम से उनको उनको हमने ज्ञापन ज्ञापन सौंपा था। तो तब से आज दो हज़ार बाईस कंप्लीट हो गई, दो हज़ार तेईस गई और दो हज़ार चौबीस स्टार्ट हो गई है, लेकिन हमारे साथ हम युवाओं के साथ आज तक कोई न्याय नहीं हुआ। न न्याय के लिए कोई क्या नाम से सरकार ने कोई एक्शन लिया, ना भर्ती करवाने का नाम है, बस नई भर्ती अग्निवीर ले आए तो उस भर्ती के जरिए हमारी जो पेंडिंग भर्ती थी उसको दबा दिया गया। बिल्कुल ही पेंडिंग भर्तियों का तो बिल्कुल नाम ही नहीं है। बच्चों को बस ये सुनने को मिला कि तुम्हारी जो भी भर्तियां हैं वो रद्द की जाती है, नए सिरे से अग्निवीर जो भर्ती है वो ला गई है। हमें अग्निपथ योजना से कोई लेना देना है ही नहीं, ना हमने उसका कोई भी विरोध किया ना कुछ। भाई जिसको अच्छी लग रही है वो अग्निपथ योजना के तहत जा रहा है, लेकिन हमारी तो मुद्दा जो दो हज़ार इक्कीस की पेंडिंग भर्ती थी, हमने रात दिन मेहनत की है, तीन तीन चार चार साल फिजिकल किए, मेहनत की, तीन तीन सौ साढ़े तीन सौ के बैच पड़ता है रात में, और जब जाके आर्मी में हमने रनिंग क्लियर की, एक्सीलेंट लगाया मैंने उसमें क्या नाम से, और मेरी ऑन ग्राउंड चार सौ की चार सौ मीटर राउंड की जो भी रनिंग की थी ना।
कोई अग्निवीर वाला नहीं है, सब पेपर वाले ही हैं। सब किसी की पेंडिंग पेपर है, किसी का ज्वाइनिंग लुका हुआ है, एयरफोर्स का, जैसे इनका हमें अग्निवीर से पहले बात है जो मीडिया आती थी ना हमें, वो हाईलाइट क्या करेगी अग्निवीर, जो हमारा जब मुद्दा आगे बढ़ता था ना, वो अग्निवीर को जब आगे लेते थे हमारा मुद्दा दब जाता था। इसलिए आज हम आए हैं तो हमने यही मुद्दा रखे हैं, सिर्फ हमारा पेपर क्लियर करा दीजिए। और हमें कोई मतलब नहीं, हमें ना राजनीति से मतलब है, ना हम इतने जानकार भी नहीं है कि हम किसी की राजनीति के बारे में जानें। राजनीति अपनी जगह, हमारा इंसाफ अपनी जगह, हमारा हक जो है अपनी जगह।
मैम मैम हमारा धरना प्रदर्शन करने का सादा और सिंपल सरल हमारी मांग इतनी है कि जो हम पेंडिंग भर्ती वाले जो स्टूडेंट हैं, आर्मी एयरफोर्स वाले एयरफोर्स वाले जो बच्चे हैं उनके तो ज्वाइनिंग ज्वाइनिंग होनी थी, और जो आर्मी वाले स्टूडेंट है जो एन सी सी सर्टिफिकेट किया हुआ है उन लोगों को डायरेक्ट ज्वाइनिंग मिलनी थी, और जो फिजिकल मेडिकल फिट बंदे थे उनका एग्ज़ाम होता।
मैम हम जब तक बड़े
तो लोग आर्मी की जो क्या नाम से भर्ती थी, उसके बाद में एयरफोर्स की चलो उनको ग्रीन कार्ड देना था, हमारा एग्ज़ाम होता, लेकिन आर ग्रीन कार्ड भी दे दिया था एयरफोर्स वालों को। और हमने क्या
भी कैंसिल कर दिया है, देने के बावजूद हाथ में ज्वाइनिंग लेटर आने के बाद भी कैंसिल हो गया मैम।
ज़्यादा हमने पैंतीस चालीस बार हमने ज्ञापन दिया, लेकिन आ, आज दिन तक हमें कोई उसका रेस्पॉन्स नहीं मिला, कोई रिप्लाई नहीं मिला।
कहा कि हाँ कराएंगे कि नहीं कराएंगे, हमें जो लिख दिया है इन्होंने, फोटो भी है हमारे पास, पर कोई हमें बोला ही नहीं है कि हाँ हो गए।
पाँच छः बार हम
अब
एक बार ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अपने माननीय राज, राजनाथ सिंह जी का जो क्या नाम से कटिंग है, उ, उनके बोले हुए स्टेटमेंट है। हमने उन्हें ज्ञापन दिया था, उन्होंने बोला है कि राजस्थान में जल्दी भर्ती प्रक्रिया वापस शुरू की जाएगी, तो उसके बावजूद कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा। तो अब ये धरना प्रदर्शन ऐसा ही चलता रहेगा जब तक हमारी साथ न्याय नहीं होगा मांगे।
राहुल जी ने भी मुलाकात की थी स्टूडेंट से और उन्होंने यही बोला था कि आप सबको एकजुट होकर एक साथ खड़े रहना पड़ेगा और मुखर होकर अपनी बात रखनी पड़ेगी, तभी शायद सरकार आपकी बात सुनेगी।
जी उन्होंने हमें तो मोटिवेशन दिया था कि क्या नाम से अब एक एक या एक दो स्टूडेंट तो मिलकर ये लड़ाई जीत नहीं सकते, जब तक पूरे स्टूडेंट आर्मी एयरफोर्स वाले जो स्टूडेंट वो एकजुट होके धरना प्रदर्शन में आएंगे तब जाके सरकार के कानों में बात जाएगी। जब वैसे सरकार तो बेरी हो चुकी है, उसको कोई जवान किसान से कोई मतलब ही नहीं है। पहले जो किसानों को साल भर तक रोडों बैठाया, हजार किसानों ने क्या नाम से आ, किसी ने आत्महत्या की, किसी को गोलीबारी में जैसे भी उनकी मौत हुई। उसके बाद में हमारे जो आर्मी के जो स्टूडेंट है, सत्तर से अस्सी स्टूडेंटों ने खुदकुशी की है। क्यों? क्योंकि वो विवश थे, वो अपने घर वालों की जिम्मेदारियां जो थी उन पे खरे नहीं उतरे। किसी के माँ बाप ने कर्जा लिया, किसी के माँ बाप ने उनकी पूरी उम्र की कमाई लगा दी उन पे। वो जो क्या नाम से हमारे करियर के लिए ना हमारे माता पिता ने क्या नाम से हमारा इतना संघर्ष किया है कि आज हमारी व्यवस्था इतनी है कि हम उनसे आंख मिलाकर बातचीत करने में हम खुद शर्माते हैं कि अपन।
मैम जब लॉकडाउन में जब सभी लोग घर पे बैठे थे तो उस टाइम हम एयरफोर्स के स्टूडेंट, उस टाइम हम लोगों ने पढ़ाई किया। पढ़ाई करने के बाद लॉकडाउन जब ओपन हुई तो हम लोग के रिटर्न एग्ज़ाम कराया गया। रिटर्न एग्ज़ाम कराया हम लोग ने, उसको पास किया। फिर हम लोग का फिजिकल और इंटरव्यू लिया गया एयरफोर्स स्टेशन में, हमने उसको क्लियर किया। फिर हम लोग का मेडिकल हुआ जो कि लास्ट स्टेज रहता है एयरफोर्स का, हमने उसको भी कर लिया। उसके बाद हम लोग की ऑल INDIA रैंक आती है पी एस एल, जिसको प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट कहते हैं, वो भी हम लोग क्या है उसमें हमारा पाँच सौ बीस रैंक था टोटल। तो इतनी मेहनत करने के बाद हमने पाँच सौ बीस रैंक लाई, तो हमने सोचा हमारा तो ज्वाइनिंग कंफर्म है।
और सरकार ने भी बोला कि इकतीस अगस्त को आप लोगों की ज्वाइनिंग लेटर दे दी जाएगी। उसके बावजूद हम लोग वेट करते रहे, हम लोग का ना ही ज्वाइनिंग लेटर दिया गया, पर प्लस उसके साथ साथ हम लोग को एक साल तक वेबसाइट पे नोटिस डाला गया कि आप लोग इंतज़ार करते रहिए, आप लोग को दिया जाएगा। मतलब यहाँ तक हम लोग को रोका गया कि हम लोग इसी उम्मीद में बैठे रहे कि अब तो हम लोग को नौकरी मिली गई है। एक साल तक सरकार ने हम लोग को रोक के रखा। फिर जब ये दो हज़ार बाईस आई तो चौदह जून को इन्होंने बोल दिया कि पेंडिंग भर्ती आपसे जो भी भर्ती होगी अग्निपथ के थ्रू होगी। तो मैम हम लोग का ये कहना है आप लीजिए अग्निपथ के थ्रू लीजिए या जैसे भी लीजिए, हम लोग ने इतनी मेहनत की है तो हम लोग के मेहनत का फल मिलना चाहिए ना। तो पर हम लोग के मेहनत का फल नहीं दिया जा रहा है। इसीलिए हमारे जैसे लगभग एयरफोर्स के हम बताएं तो सात से आठ हज़ार बच्चे हैं जिन्होंने सब कुछ क्लियर कर लिया था, बस उन्हें ज्वाइनिंग लेटर देना था पर नहीं दिया गया। और आर्मी के लगभग एक लाख बीस हज़ार बच्चे ऐसे हैं जो सब कुछ पास कर लिए थे, बस उनको लास्ट स्टेप रिटन एग्ज़ाम देना था, प्लस तो उनका रिटन एग्ज़ाम नहीं कराया गया। और आर्मी में ऐसा है कि जो एन सी सी किए रहते हैं सी सर्टिफिकेट, उनको रिटन एग्ज़ाम भी नहीं दिया जाता। मतलब एयरफोर्स की तरह आर्मी में भी लगभग आठ से दस हज़ार बच्चे ऐसे थे जिनका सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर देना था, पर सरकार ने सिर्फ ये अपनी एक अग्निपथ नाम की स्कीम लाई। और ये ठीक है आप लाइए, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर हम लोग की तो मेहनत का फल दीजिए, हम लोग को जॉब दीजिए। तो उसी से हम लोग फिर यहाँ पे इकट्ठे हुए और हम लोग ने सोचा कि सरकार से मांग की जाए। जी मैम।
तो
मैं जयपुर के फागी तहसील का हूँ, रामअवतार जाट मेरा नाम है। कि हम लोगों के क्या नाम से फैमिली वालों ने, हम कोई कोई तीन दिन से आया हुआ है, कोई दो दिन से आया हुआ है, भूखे प्यासे यहाँ पर बैठे हैं। क्या इन लोगों को क्या नाम से भूख नहीं लगती, प्यास नहीं लगती? बैठे हैं क्योंकि हमें विश्वास है कहीं ना कहीं। आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि सरकार को बात हमारी आप सरकार तक आप बात पहुँचाओगे, लेकिन क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी मांगों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। हमें बार बार आश्वासन मिल रहा है, पाँच छः छः पाँच या छः बार हम धरने पे यहाँ जंतर मंतर जो यहाँ पे धरने पे आ चुके हैं। अभी सरकार हमेशा चुनावी साल आती है, फिर ना कुछ ना कुछ नया मुद्दा ले आता है, जवान किसान के नारे मंचों पे लगाते हैं, लेकिन सरकार जवानों और किसानों के लिए कर क्या रही है? हैं? अगर जवानों के लिए अगर कुछ करती तो जवान आज रोड पे थोड़े बैठा होता। हमारे क्या नाम से तैयारी करने की उम्र है, हम रोड पे भटक रहे हैं, घर वालों की जिम्मेदारी उठाने के हमारी उम्र है, लेकिन हम घर वालों से नज़र छुपाए फिर रहे हैं क्योंकि सरकार ने हमें विवश किया है। जो स्टूडेंट आत्महत्या कर रहे हैं इसी व्यवस्था के कारण उन्होंने आत्महत्या की है कि हम घर वालों से इतना कर्जा करवा दिए।
पता क्या बात है, हमें ना ताना कैसे मिल रहा है। हमारा जब पेपर था ना, ऐसे बहुत हमें हल्ला हो गया था कि हाँ अभी ज्वाइनिंग हो जाएगी। आज जो हमसे है ना कभी मिलते हैं, पता तिरछी नज़र अगर देखते हैं और बोलते हैं साला नकली फ़ौजी, तो नकली फ़ौजी करके बोलते हैं। हम जैसे हल्ला कर देते थे ना कि हाँ हमें ज्वाइनिंग हो जाएगी, ऐसी हो जाएगी, हमें पूरा कॉन्फिडेंस था कि हम हो जाएंगे। सबसे मेन बात होती है रनिंग और मेडिकल, जो इतने पास कर अस्सी परसेंट फौजी हो गया जी, उसका रिटर्न जो होता है वो तो चलो तकरीबन निकल ही जाता है। हमने अपने गांव में और शहर में बोल दिया था कि हम भर्ती हो गए ऐसे वैसे, ठीक है।
मैम हमारी
अब जो साथ में है ना, वो जब हम देखते हैं ना, वो क्या बोलते हैं, साला पढ़ाई छोड़ दिया था इसी के फौजी बोल दे, नकली फौजी। चार लगे जाके ऐसे बोलेंगे, इधर लगता है मैम, इधर ठीक है मैम, और बर्दाश्त नहीं होता जो लड़के बोल रहे हैं ना कि सुसाइड किया मैम, इन्हीं बातों से, क्योंकि उन्होंने हल्ला कर दिया था कि गाँव में, और तो ताने मार मार के हल्ला मार देते हैं। आधा आदमी तो तब मर जाता जब ताना मारते हैं सब। पिताजी जब हमारे थे ना, इतने सपने लेकर आना, पर रिश्तेदारों को बता दिए उनका शादी, जब हमारी दौड़, मेन बात है जब दौड़ निकल के हो जाते हैं, माँ बाप को यकीन होता है कि लड़का मेरा पढ़ने वाला है भाई, फिर पेपर तो लिखा ही देगा। मेरे पापा ने रिश्तेदारों में बोल दिया कि मेरा लड़का तो बहुत भर्ती हो जाए, एक अलग सा एटीट्यूड आ जाता है माँ बाप में कि हाँ मेरा लड़का मेहनत किया यहाँ तक पहुँचा है, ठीक है। उसके बाद जब अब पेपर जैसे कैंसिल हुआ, मेरे पिताजी ना जिसे बोले थे ना कि मैं ऐसे ऐसे बात है कि कैंसिल कर दिया, मेरे पिताजी फिर भी ना उनसे हम नजरें नहीं मिला पा रहे कि मैं अपने लड़के को बढ़ा चढ़ा के बात किया था। आज मुझे मेरे पिताजी यानी कि दब के रह रहे हैं, पर मैम दब के रह रहे हैं इतने तीन
मार्केट में निकलते हैं ना तो लोगों का ये नजरिया रहता है कि भाई तू तो आर्मी में लगने वाला था ना, क्या हुआ तेरी भर्ती का।
पूछेंगे मैम जान के,
रिश्तेदार रिश्तेदार जानबूझकर फैमिली मेंबर के सामने ये पूछेंगे कि बेटा तेरा क्या हुआ, तू तो आर्मी में लगने वाला था ना।
और बस मजा लेते हैं मजा।
अब घर वालों के सामने क्या बोले हैं, ये व्यवस्था ही तो है, शर्मिंदगी तो है। शर्मिंदगी में क्या करें, ना तो घर वालों को जवाब दे सकते, ना घर वालों के सामने उसको जवाब दे सकते। मार्केट में जाएंगे और फौजी क्या हाल है भाई, हमें पता है, हमारे हमें हमारे ऊपर गुजरी है क्या है कि सरकार हमें विवश कर रखी है कि बना।
मैम मेरे गांव के ना जो बड़े बड़े, वो आज भी मुझे फौजी कह के बुलाते हैं। पहले जब मेरी दौड़ थी ना, पेपर था, मुझे बड़ा अच्छा लगता था कि यार फौजी कह रहे, मुझे सीना ऐसे जो फौजी बोला। आप जब फौजी कह रहे हैं ना, और सोचने पर मजबूर हो जाता हूँ कि यार रिस्पेक्ट दे रहे हैं या बेइज्जती कर रहे हैं, ऐसा सिर करके जाना पड़ा है मैम।
मैम
जो गांव अगल बगल के जो घर वाले हैं उनका मतलब ये कहना होता है कि इन्होंने ना कोई पेपर निकाला ना कुछ निकाला, बस झूठ मूठ का एक अफवाह फैला दिया कि मैंने ये क्लियर कर लिया वो कर लिया। क्योंकि हम लोग को ज्वाइनिंग तो मिली नहीं, हम लोग क्या दिखाया जाए, कोई प्रूफ हम लोग के पास है नहीं कि ये देखिए हमारा मेडिकल का कार्ड है।
ये थोड़ा दिखा सकते हैं आप सबको, सब गांव में दिखाएं, बस एक सब फेक है। दौड़ दौड़ ही नहीं निकली होगी इसकी, गया था भर्ती, दौड़ ही नहीं निकली इसकी, मेडिकल में निकल गया, वैसे ही बोल रहा है। अब किसे किसे हम प्रूफ बताएं बताए।
और यहाँ पे जितने भी बच्चे हैं मैम, कोई भी मतलब एक स्टेट से नहीं है, सभी लोग अलग अलग स्टेट से, क्योंकि ये सेंट्रल की वैकेंसी आती है।
मैम
मैं भी हूँ, मैं मैम मेरा नाम वेदांत दुबे है, मैं वाराणसी से हूँ, जो कि पीएम Modi का संसदीय क्षेत्र है, मैं वहाँ से आया हूँ। पर क्या किया, हम लोग की बेरोजगारी हम लोग को यहाँ तक खींच ला रही है। जिस उम्र में हम लोग सोचे थे कि अब तक हम लोग रहेंगे, देश की सेवा करेंगे, पर हम लोग को यहाँ पे आके जंतर मंतर पे बैठना पड़ रहा है।
ma'am
यहाँ पर मैम तमिलनाडु को लड़के आए, उसे ना लड़का है, उसे ना हिंदी आती है ना पंजाबी आती है ना, अपनी तमिल बोलता है और इंग्लिश इंग्लिश थोड़ी बड़ी हमारे जैसे ही काम चला हुए चलाता है। दो महीने से इधर है मैम। आप सोचिए जिस लड़के को कुछ आता ही नहीं, समझ ही नहीं लग रहा, उसे बताना पड़ा इशारा करके भाई खाना खाने चलना है, इधर सोना है, उसे दर्द हो रहा है, उसे इशारा करके बताना। फिर आप सोचिए जिसे कुछ पता ही नहीं है फिर भी आप इस दो महीने से बैठा है इतनी दूर। असम से पांच लड़के आए हैं मैम, वो ये इधर बैठे उन्हें मैं बोला छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा सबके।
all over India से स्टूडेंट आए हुए हैं, लेकिन अब सरकार अपने अपने क्या नाम से बंगलों में सो रही है, कोई ऐसे रूम में बैठा है, कोई क्या कर रहा है, बस किसी को कोई मतलब नहीं है कि शाम तक धरना देंगे चले जाएंगे।
आज भी मैं मैं मंत्री को इतने बोल रहा हूँ, अपनी मंत्री के उनके बच्चे तो होंगे ही ना, उन्हें बोल दिया चार बजे उठकर आ जाए ग्राउंड में, सिर्फ सात दिन ही आ जाए, पता लग जाएगा आर्मी की तैयारी कैसे होती है। सोलह सौ मीटर की तैयारी कर रहा हूँ, कोई भी आ जाए सोलह सौ मीटर की तैयारी तो करा के बता दे। साढ़े चार सौ लड़के में दौड़ के बताए, अब अगर हम एथलीट को भी दौड़ा देंगे ना साढ़े चार सौ लड़कों में भी, वह भी सोचेगा यार साढ़े चार सौ लड़का। जब हम बैठते हैं ना भर्ती देख रहे हैं, जब दौड़ होती है जमीन कांपती है, वाइब्रेशन करता है कि हाँ लड़के दौड़े, घोड़े दौड़ते हैं उस समय मैम। अयो जब हम दौड़ निकाल, मतलब फीलिंग ही और अलग होती है अपनी कि हाँ हम दौड़ निकाल के रहे हैं।
और मैम कोई उनका फिक्स टाइमिंग नहीं होता, साढ़े चार सौ का बेस बेस दौड़ाएंगे तो उनका कोई फिक्स टाइमिंग नहीं होता कि क्या नाम से इतने टाइमिंग में राजस्थान पुलिस से Delhi पुलिस की तरह की तुम्हारे छः मिनट में करना है, पच्चीस मिनट में करना है। उनका तो इतना होता है ना कि चार सौ में से उनको लेना होता है तो पाँच भी ले लेते हैं, दस भी ले लेते हैं, बीस भी ले लेते हैं, उनका कोई फिक्स नहीं होता है। लेकिन जो वो स्टूडेंट निकल के जाते हैं वो तो चार सौ में से बेस्ट होते हैं ना। फिर भी हमारे साथ ये ऐसा अन्याय किया जा रहा है कि क्या नाम से हमें ये समझा जाता था कि ये तो कुछ बढ़ने के लायक नहीं है। हमने सपने देखे थे देश की सेवा करने के लिए और आज ये हो गया कि देश की जो सरकार है, केंद्रीय सरकार है, उसके सामने हमें बोलना पड़ रहा है, उसका विरोध करना पड़ रहा है हमें।
पाँच सौ लड़का दौड़ता है ना मैम, उसमें से पचास लड़के दौड़ निकालते हैं, पचास में से भी बीस फाइनल तक पहुंचते हैं जहाँ तो पेपर तक आता है। हम इतने छट कर आते हैं मैम, बीच में से जैसे छाननी होती है ना ऐसे लिख के आते हैं, फिर जो लिख के हैं ना वो आज इधर बैठे हैं मैम। ऐसे हम क्या करते हैं, हमें हमें बार बार अब हाँ तो ऐसे है कि मज़ा भी इसी बात का आता है कि हम साढ़े चार सौ में से एक एटीट्यूड होता है कि हम साढ़े चार सौ में से दौड़ के लिख रहे हैं, एटीट्यूड है भाई, हम है तो है। ऐसे मेरे माता पिता भी एटीट्यूड रखा भी, हाँ मेरे लड़का इतने लड़... हम यार में बाईस हज़ार लड़के थे जिसमें से मैं भी निकला हूँ। मेरे पिता को एटीट्यूड नहीं होगा अगर मेरा लड़का इतना दौड़ के आया, मेहनत का एटीट्यूड तो होगा रिश्तेदार में, इसलिए उन्होंने उन्होंने बताया। आज जब ताने मार रहे हैं ना मैम, मेरे पिताजी रिश्तेदार में आज तक गए नहीं, तीन साल हो गए रिश्तेदार में नहीं गए, मेरे मामा के घर नहीं गए वो आज तक नहीं गए। क्या मुंह दिखाएंगे उन्हें कि हल्ला में ऐसे कर दिए बोलकर क्या बोलेंगे। मेरे मैं अपने ए, अपने भी रिश्तेदार के नहीं गया, एक जब चाचा के पास गया, एक दिन मैं गया था उनके पास, भाई तेरा आर्मी का दोबारा फार्म नहीं निकला मैम। अब जब उम्र ही निकल गई है तो फार्म कहाँ से निकालेंगे मैम, ये बताइए। हम आज इस सवेरे से है ना मैम, सुबह से खाया कुछ नहीं है, गला दुख रहा है मेरा, चिल्ला जगह तो अभी ना चाय पिया है मैंने ना रोटी, अब इधर से खत्म होगा फिर हम चाय पीने जाएंगे मैम। हम पंद्रह बीस लड़के जो थे जो यहाँ पर कर रहे थे, तो हमें ये था कि कैसे भी तरह, हमें नहीं पता था लड़के इतने आ जाएंगे, सच बोल रहा हूँ, मुझे इतना नहीं पता था कि अचानक में आ गए इतने। तो हमें तो, तो चलो आ गए, बड़े बहुत अच्छी बात है।
तो इस बार जैसे पिछली बार राजनाथ सिंह ने आपको बोला कि आ, आ, आप आश्वासन दिया था कि नहीं भर्ती हो जाएगी, भर्ती हो जाएगी, तो इस बार भी अगर इसी तरीके का कोई आश्वासन दे देते हैं तो फिर
हम आश्वासन से संतुष्ट नहीं होने वाले। हमारे को जो न्याय चाहिए वो न्याय चाहिए इस बार।
इंडियन आर्मी पर नोटिफिकेशन डालें ऑफिशियली कि भाई आपका
कितने मैम कितने दिन आश्वासन से हम संतुष्ट होते रहेंगे? उन्होंने दो हज़ार बाईस में आश्वासन दिया था, दो हज़ार बाईस निकल गए, दो हज़ार तेईस निकले, दो हज़ार स्टार्ट हो गई।
आपका प्रूफ दिखाई दिया ना मैम,
अभी हम आश्वासन लेते रहेंगे कि हमारे कमाने की उम्र है या अभी आश्वासन धरना देने की उम्र है, घर घर वालों की जिम्मेदारी उठाएं या रोडों पर धरना देने आए
तो इस बार आश्वासन इस बार आश्वासन से नहीं जाएंगे, इस बार भर्ती लेकर वापस जाएंगे।
नहीं आएंगे। इस बार हम भर्ती वर्दी लेकर जाएंगे।
ये अपने ज्वाइन इंडियन आर्मी पर ना अपना ऑफिशियल साइट पर ये डालें कि हाँ जो बच्चे हैं ज्वाइनिंग पेंडिंग बचा है उन्हें हम कराएंगे, क्लियर कराएंगे, इतना डाल दें।
हमारा
कल लिखती तो आप देख ही सके मैम।
मैम इतना
लिखते तो आपने देख ही लिया है कि कितना विश्वास करें मैम, और कितनी तारीख की है ये कटिंग।
मैम आर्मी वर्दी के लिए इतना जुनून था कि हम मरने के लिए तैयार है, तो आज भी हमारा यही नारा है सरकार से, या तो हमें वर्दी दो या आरती दो, हम नहीं जाने वाले यहाँ से। हम लगातार कड़ा संघर्ष करेंगे, इससे भी ज़्यादा कड़ा संघर्ष करना पड़ा तो करेंगे। और हमारे जो यार दोस्त नहीं आ पाए उन्हें बुलाएंगे। हमारे साथ डेढ़ लाख युवाओं के साथ हमारे फैमिली मेम्बर्स को मिला के आठ से दस लाख लोगों की तादाद होगी, तो हम उनको बुलाना पड़ेगा तो बुलाएंगे। और किसान आंदोलन की तरह हमें लंबा अगर आंदोलन करना पड़ा तो भी आंदोलन करेंगे। हम इस बार सरकार के आगे झुकने वाले नहीं हैं।
देखिए मैम, हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, हमारी एज हो गई। हमने मैंने लास्ट भर्ती, मैंने एक बार भर्ती देखा था उसमें दौड़ निकली, दूसरी में देखा उसमें पेपर में रह गया, तीसरी देखी उसमें मेरी लास्ट भर्ती थी। मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं। लो ऑप्शन क्या है, मैं पढ़ा लिखा तो हूँ, मैं कह रहा हूँ मैं बी मैंने मेडिकल पढ़ा है, ठीक है। मैंने कभी सोचा नहीं कि मैं नौकरी करूँगा, मैं सच बोल रहा हूँ, माइक पे बोल रहा हूँ, मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं नौकरी करूँगा। मैंने सोचा कि वर्दी चाहिए। मैं टेंथ क्लास में था, मेरा ना जब मैं ट्रक देखता ना आर्मी का, मेरे बाल खड़े हो जाते, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरे दोस्त का ऐसा जुनून कैसा है यार। दस से मैंने सिर्फ इतना ही देखा कि मैंने वर्दी लेना है, वो ब्रांड लेना है मुझे, ठीक है। सपना देखा। उसके बाद अब ऑप्शन क्या है, मैंने पढ़ाई बीच में छोड़ दी। मैं बी एस सी कर रहा था अपने पंजाब होशियारपुर गवर्नमेंट कॉलेज से, मेरी फिरोजपुर भर्ती है, मैंने पेपर छोड़ के चला गया, मेरी कंपार्टमेंट है, फिर मेरा दिल टूट गया, मैं कहा नहीं यार नहीं करना। उसके बाद मैंने सोच ही लिया कि देख होना ही तो भर्ती है। फिर मैंने अपना करते करते भी यहाँ तक पहुँचा। अब उम्र तो है नहीं भी हम अब भर्ती देख सकें, अब हमारे पास यही चांस है, यही चांस थी। अब ये बोलें कि आप राजनीति का किसी का फ़ायदा ले रहे हो, ये रहे हो, भाई देखिए हम आप भी क्लियर बात बोल रहे हैं, हमें किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है, हमें राजनीतिक ताल्लुक ही नहीं है, हमें सिर्फ अपने ज्वाइनिंग से मतलब है, बस इतना दे दीजिए बस।
किसी राजनीतिक पार्टी से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, हमें अपनी पेंडिंग भर्ती से मतलब है। जिस भर्ती के लिए हमने इतनी कड़ी मेहनत की, इतने पसीना बहाया, इतनी मेहनत की, इतने साल इंतजार किया है, तो हम इतने जल्दी हार मान के यहाँ से जाने वाले नहीं है। इस बार सरकार से न्याय लेके
सोचना चाहिए जो लड़का बॉर्डर पर जा रहा है, बॉर्डर पर जाना मतलब सु, सुसाइड करने के बराबर होता है, ठीक है। देश की रक्षा करना कोई बड़ी बात, छोटी बात नहीं होती उस समय, ठीक है। सरकार को चाहिए जो लड़का अपनी मर्जी जा रहा है, जुनून लेके जा रहा है, उसे जाने देना, ठीक है। इतने साल से मेहनत करके जा रहा है तो जाने दें उसे, क्यों रोक रहे हैं।
आपका नाम क्या है,
मेरा नाम विकास चौधरी है, राजस्थान टोंक से आई है, मालपुरा तहसील के रहने वाले हैं।
कहाँ से आए आप? तो ये जो सब लोग यहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं सरकार के खिलाफ कि हमें भर्ती चाहिए, इस पर क्या राय है आप?
कि हमारी जो पेंडिंग भर्ती बाकी है वो पूरी हो, क्योंकि हमारे को अग्निवीर स्कीम से कोई मतलब नहीं था। हमारे पिछले भी अग्निवीर स्कीम के अंदर लेके हमारी पुरानी भर्तियों को रद्द किया गया, तो हमारे को क्या है, पेंडिंग भर्ती चाहिए हमारी, हमारे को हमारा हक चाहिए, एग्जाम चाहिए। हम किसी से भीख नहीं, नहीं मांग रहे। हमारी भर्ती दो हज़ार इक्कीस में हुई थी, तीस मई को मेरा एग्ज़ाम था और तब से मैं डिफेंसों के अंदर था। कम से कम पाँच लाख तो मेरे खर्च हो चुके हैं मतलब सेना भर्ती के लिए। और मैं सरकार से हमारा कोई मतलब नहीं है, हमारे को बी जे पी Congress किसी से मतलब नहीं है, हमारे तो हमारे एग्ज़ाम से मतलब है। और क्योंकि सरकार के अंदर जो सत्ता है उसके अंदर ही शिक्षित आदमी है, देश का प्रधानमंत्री, तो उनको भी सोचना चाहिए भाई गरीब परिवार के लड़के हैं, इनका कुछ हो और आगे इनका भविष्य भी नहीं है। क्योंकि मैं खुद एक स्पेशल बी एस टी सी में मेरा नंबर आया था, मैंने नौकरी छोड़ दी थी आर्मी के लिए। मैं खुद आर्मी को बहुत लाइक करता हूँ।
तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि अग्निवीर से कोई लेना देना नहीं है, कुछ भी, बस जो पुरानी जो पेंडिंग
हमारे को बिल्कुल भी लेना देना
हमारी मांग इतनी सी है ना कि
भर्तियां हैं अग्निवीर से पहले उसके तहत आपकी भर्ती होनी चाहिए।
बस। ये लड़के हैं ना जो सभी इक्कीस साल के हो गए थे, लास्ट भर्ती थी सभी की, तो इनको अग्निवीर से कोई मतलब नहीं है, क्यों अग्निवीर अभी अग्निवीर में तो बीस साल वाले लड़के ले रहे हैं, इनको तो लास्ट शान था ना सेना भर्ती का, और इनका एग्जाम नहीं हुआ, किसी के ज्वाइनिंग बाकी थी, सभी ये सब बाकी चल रहे थे, तो ये कारण यही है ना, बस हमारे को अग्निवीर से कोई मतलब नहीं है।
है ना कि कोविड कोविड आने के बाद में जो साढ़े सत्रह से साढ़े इक्कीस साल के बीच के युवा आते हैं ना, उनको तीन से चार भर्ती मिलती है। जैसे अपन मानते हैं ना, हम हम हमारे बहुत से साथी उनको एक एक भर्ती का चांस मिला है कोविड की वजह से। उस भर्ती में भी हमारे साथ ऐसा हुआ है कि ना तो हमारी पूरी पेंडिंग भर्ती थी उसकी प्रक्रिया पूरी हुई, और क्या नाम से उसके बाद भी हम आश्वासन पे आश्वासन दे रहे हैं कि तुम्हारे को भर्ती जल्दी करवाएंगे जल्दी करवाएंगे। बाईस मतलब आठ अप्रैल की बात है जब हमने माननीय हनुमान बेनीवाल सांसद जी के साथ आकर यहाँ पर ज्ञापन दिया था। उसके बाद में राजनाथ सिंह जी का जो स्टेटमेंट था वो था कि राजस्थान के अंदर जो पेंडिंग भर्ती है ना वो, वो जो उसी सिरे से शुरू की जाएगी जिस सिरे से वो रुकी हुई है।
ये रहा सर मैडम स्टेटमेंट।
उसके बावजूद दो हज़ार बाईस के अंदर जो अपने राजनाथ सिंह जी ने डायरेक्ट नहीं आकर सेना के तीनों जो अध्यक्ष होते हैं उन्होंने अग्निवीर योजना की घोषणा कर दी। उसके बाद में पेंडिंग भर्तियों का तो नामो निशान ही खत्म कर दिया।
बार बार बोला गया भाई कोरोना था, कोरोना कोरोना दो हज़ार बीस से चल रहा है, हमारी भर्ती इक्कीस में हुई थी, हम कोरोना के टाइम फिजिकल मारे थे आर्मी का, तो जिस टाइम तो कोरोना नहीं था, जिस टाइम जब हमारा एग्जाम था तभी था कोरोना, उसी टाइम ही कोरोना चल रहा था जब हमारा एग्जाम था, तब पेंडिंग भर्तियाँ वो हमारी भर्तियों को कैंसिल किया गया जिस टाइम कोरोना था। हमने फिजिकल भी तो कोरोना में मारा है, तो कोरोना का बहाना लेके हमारी भर्तियों को कैंसिल कर
काफ़ी बार सरकार की तरफ से आश्वासन दिया जा चुका है, राजनाथ सिंह ने कई बार मुलाकात की है, तो अब इस बार ये आंदोलन कहाँ तक ले जाने की आपकी सोच है?
उन्होंने। ये आंदोलन हम हमारे शरीर के अंदर जितनी ताकत है, एक एक खून का अंग है, हम ठेठ तक लेके जाएंगे इस आंदोलन को, जब तक हमारे को हमारा न्याय नहीं मिलेगा, जब तक हम देश के लिए लड़ते रहेंगे।
कि
और
जब तक हमें हमारा हक।
कहाँ से हैं, क्या नाम है आपका?
मैं राजस्थान नागौर से हूँ, मेरा नाम है अशोक विश्नोई सर जी। मैं यही कहना चाहता हूँ आपसे कि हम Modi सरकार से यही आस लेके यहाँ पे आए हैं मैडम कि हमें हमारा हक मिलेगा, और हम हमारे हक के लिए लड़ रहे हैं, ना कि यहाँ भीख मांग रहे हैं मैडम। जो हमारा सब कुछ क्वालिफाई हो चुका था उसके बाद में हमारा कुछ नहीं बचा अभी, लेकिन ओनली एग्जाम बचा था हमारा। एग्जाम होने के बाद हमारा जो भी ज्वाइनिंग था वो होना था, और एयरफोर्स वाला का तो ओनली ज्वाइनिंग भी बचा मैडम। तो इसी के रिलेटेड हम यही चाहते हैं, Modi सरकार से निवेदन है कि हमें न हम कोई पार्टी से जुड़े हैं न कोई बात है, हमें किसान के बेटे हैं मैडम, गरीब के बेटे हैं, इसीलिए आपसे यही उम्मीद लगाए बैठे कि हमारी मांगें पूरी होगी मैडम, और वो हमारी मांगें वो जायज़ मांगे हैं मैडम। और जो अग्निपथ योजना थी उससे पहले की हमारी भर्ती है, न की बात की हमें उस टाइम भनक भी नहीं थी कि ऐसा कुछ अग्निपथ का होगा, लेकिन इसके बारे में जब ये अग्निपथ आया ये हमारे ऊपर थोप दी गई थी और हमारी भर्तियों को उसके नीचे रद्द कर दिया गया मैडम। यही आपसे
बस आपकी यही मांग है कि पेंडिंग भर्तियां हो जाएं।
हमारी पेंडिंग, हाँ हमारी पेंडिंग भर्तियाँ पूरी करें हमें, न तो हाँ, हम हमारे हक के लिए यहाँ पे आए हैं मैडम, और इस राम राज्य में हम यही Modi से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारी भर्तियों को पूरा करें, यही बात।
हाँ, तो
मैम, हम लोग को सरकार से बार बार केवल आश्वासन दिया जाता है कि आपकी आपकी जल्द करा दी जाएगी। देखिए एक बार को और ये देख लीजिए, अगला बार जब हम लोग आंदोलन किए थे तो ये किया बताया गया था, आश्वासन दिया गया था कि नहीं आप लोग का कर लिया जाएगा, आप लोग चिंता मत कीजिए, आप लोग का हो जाएगा। लेकिन ये सरकार फिर हम लोग को वैसे ही डेढ़ साल तक तकाती रही और कोई फैसला नहीं दी हम लोग के हक में, और हमको फिर मजबूर होना पड़ा। हम लोग का उम्र एक्सपायर कर चुका है, जो स्कीम निकाली उस स्कीम के तहत हम लोग अब नहीं जा सकते, सबमिट भी नहीं कर सकते, ताकि हम लोग कारण एक और हो गया कि मैम हम लोग का भर्ती डेढ़ वर्ष तक रोक के रखा गया, डेढ़ से दो वर्ष तक रोक के रखा कि अब करा लेंगे एग्जाम,
सबमिट भी नहीं कर सकते।
इस बार हम आश्वासन से सेटिस्फाई नहीं होने वाले।
अब।
हमारा जब तक संघर्ष चलेगा तब तक हमारे साथ न्याय नहीं होगा, हमारी पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं की जाएगी, तब तक हम धरना धरना कंटिन्यू जारी रखेंगे, पूरे जोश और जुनून के साथ इस धरने को बनाए रखेंगे। बस यही निवेदन है सरकार से कि हमारी जो पेंडिंग भर्ती है, हम कुछ नहीं मांगते और हमें और कुछ नहीं चाहिए। आप क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, लेकिन हम स्टूडेंट हैं, हम हमारे साथ ये जो अन्याय सरकार कर रही है वो अन्याय कतई बर्दाश्त नहीं होता है। हमारे माँ बाप ने हमें इस मुकाम तक पढ़ाया है कर्ज लेके, तो हमारे यही मांग है सरकार से, हाथ जोड़ के निवेदन किए जो हमारी पेंडिंग भर्ती दो हज़ार इक्कीस वाली उसको कंप्लीट किया जाए। और जब तक हम सांस है तब तक हम यहाँ डटे रहेंगे, या तो हमें वर्दी चाहिए या फिर हमें अर्थी चाहिए, बस सरकार से चाहिए। जय हिंद, जय भारत।
मैं बिहार से बेगूसराय से हूँ।
कहाँ से हैं आप? क्या नाम है आपका?
मेरा नाम दीपक कुमार है और मैं ये जो होते हैं जवान और किसान, ये दोनों देश के रीढ़ होते हैं। और एक बार जो है माननीय प्रधानमंत्री जी किसान से उलझे थे तो परिणाम अपना देख लिए, उनको झुकना पड़ा। और इस बार नौजवान से उलझे हैं तो इस बार भी झुकना ही पड़ेगा। और जब तक वो हमारी जो है हक वो नहीं देंगे तब तक यहीं रहेंगे। ठंड कितनी भी बढ़ जाए, वैसे तो बिहार ज़्यादा यहाँ ठंड है, फिर भी हम लोग कहीं पे रह लेंगे। जब जॉब होगी, Siachen glacier minus fifty degree में रह सकते हैं तो यहाँ काहे ना रहेंगे। जब तक हमें नहीं मिलेगी हमारा हक तब तक हम यहाँ से जाने वाले नहीं हैं।
चुनाव भी आने वाले हैं तो लग रहा है कि कुछ सरकार पे प्रेशर पड़ेगा।
पढ़ना तो चाहिए, नहीं पड़ेगा तो फिर इसमें तो सरकार को ही घाटा होगा ना। एक लाख चौवन हज़ार बच्चा जो है उसका फैमिली भी होगा, तो ये सब सरकार पे बहुत इफेक्ट पड़ने वाली है। अगर हमारी पहले बात मान गई तब तो ठीक है, अगर नहीं मांगनी तो फिर इसमें तो बहुत ही ज़्यादा जो है ना उनको सामना करना पड़ेगा।
आप कहाँ से आए हैं?
मैं राजस्थान से कर शेखावाटी से।
बिल्कुल जवाब देंगे, चौबीस में जवाब देंगे। अगर हमारे हक नहीं मिलेंगे तो हम चाहेंगे कि सरकार बदले, जो हम हमारे साथ रहेंगे, जो हम मेरा हक देगा हम उसके साथ रहेंगे, चाहे वो Congress हो। वो बोल रहे हैं जैसे कि हम तुम्हारा अधिकार दिलवाएंगे, अगर मेरा हक में फैसला नहीं आया तो हम उनको वोट करेंगे और सबसे बोलेंगे भी कि हाँ उनको वोट कीजिए,
राहुल जी ने मुलाकात भी की थी युवाओं से और उन्होंने आश्वासन दिया था कि मैं खड़ा हूं आप लोगों के साथ, लेकिन आप लोगों को एकजुट होकर खड़ा रहना पड़ेगा अगर आप इस लड़ाई में सरकार को हराना चाहते हैं या सरकार चाहते हैं कि सरकार आपकी बात सुने।
हक मिला। हाँ, तो आज अभी जो दिख रहे हैं हज़ार में दिख रहे हैं, कल लाखों की संख्या में दिखेंगे, पीछे हटने वाले हैं नहीं।
जब तक हमारा हक नहीं मिलेगा तो कल लाखों की संख्या में होंगे। बहुत ऐसा मेरा दोस्त है जिससे बातें हुई, कोई ट्रेन पकड़ लिया है, कोई एक दो दिन में पकड़ेगा, लेकिन सब आएगा क्योंकि लास्ट बार है और हमें अभी वोट भी है और अभी बात मनवा के रहेंगे, नहीं तो फिर सत्ता पर पलट देंगे।
तो माने कि इस बार आश्वासन से काम नहीं चलेगा, भर्तियां वापस लेकर ही।
करवानी ही पड़ेगी भर्तियां, करवानी वापस। भर्तियां क्या वो तो हो ही गया, बाकायदा हमने दौड़ पास किया, मेडिकल पास किया, पाँच पाँच साल कंटिन्यू किए हैं तब जाके मेडिकल पास हुए हैं, दौड़ पास हुए हैं।
अपना हक लेकर रहेंगे।
उसके बाद रातों रात बोल दिए कि तुम्हारी लोग तुम लोग की वैकेंसी रद्द कर दी जा रही है, आप नया स्कीम लाए उससे हमें कोई मतलब नहीं है।
बीजेपी पहले से ही बड़का झूठा पार्टी है। और हम लोग भी बिहार से हैं, खगड़िया से, पांडव कुमार।
आप कहाँ से हैं, क्या नाम है?
बीजेपी को इसलिए कहा जाता है बीजेपी बड़का झूठा पार्टी। ये जो है ना हम लोग के साथ धोखेगिरी कर रहा है। अग्निवीर ला के स्कीम मेरे पास एसपी करेक्टर अठारह तारीख को डेट की है, वो उनको दिखाए, बोले कि ये फ़ोन में आज ही बन के आया, तो बोलता है कि ये नहीं काम चलेगा, सो तुम जो है सो अब डिस्क्वालीफाई हो गए हो। बोले कि निकाल के वहाँ से ले लो बस, हम मेरे पास तो है कागज़ ऑलरेडी। तो बोलता है कि नहीं हो गया, मेरा पेंडिंग भर्ती है जो वही तो दे दो, हम तो हक मांग रहे हैं, अपना हक मेरा दे दो बस हो गया। अग्निवीर से हमको क्या मतलब है, तुम अग्निवीर लाओ या कुछ भी लाओ, मेरा हक दे दो बस। हम लोग तो फिजिकल मेडिकल पहले से ऑलरेडी पास कर चुके हैं, वो तो हक दे दो,
तो अब बिना हक लिए वापस जाने का कोई इरादा नहीं है, कोने कोने से युवा आएंगे और अपना अधिकार लेंगे।
उसके लिए मर मिट भी सकते हैं।
तो जिस तरीके से किसानों ने अपनी बात मनवा ली थी सरकार से, तो आप भी इस बार मनवा कर ही।
हाँ, ये तो
दो हज़ार चौबीस में चुनाव भी आ रहा है, तो लग रहा है कि कुछ दबाव पड़ेगा सरकार के ऊपर इस चीज़ का।
बहुत ज़्यादा, ये तो बहुत ज़्यादा पड़ेगा बीजेपी वाले पे,
और अगर सरकार बात नहीं मानती है आपकी तो फिर दो हज़ार चौबीस में किस तरीके से जवाब दिया जाए?
वो तो वोट बताएगी, उसकी औकात पता चल जाएगी बीजेपी वाले की।
क्या है पूरा मामला और आप लोग क्या चाहते हैं सरकार से, आपकी मांग क्या है?
मैम सरकार से यही चाहते हैं कि जो हम लोग की मांगे हैं, पुरानी भर्ती हुई थी दो हज़ार इक्कीस में, वो सरकार पूरी कर दे। फिजिकल हो गया था हम लोग का, सिर्फ ओनली रिटर्न बाकी था, सरकार रद्द कर दी, एग्जामें रद्द कर दिया। बस सरकार से निवेदन है कि हम लोग का एक जो पुरानी भर्ती है पेंडिंग पड़ी हुई है उसको फिर से करा दे।
यानी कि आपका मेडिकल वगैरह सब कुछ हो गया था, बस एक रिटन रह गया था टेस्ट।
दौड़ और मेडिकल दोनों हो गया था, एयरफोर्स का तो सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर बाकी था, रिटर्न उन लोग का सब हो गया था। आर्मी वाले का हम लोग का दौड़ मेडिकल सब टेस्ट पास हो गए थे, ओनली रिटर्न बाकी था। कोरोना का नाम देते देते सरकार ने क्या किया, उसको भी रद्द कर दिया।
तो अब आप लोग आप लोग अग्निवीर के तहत भर्ती नहीं चाहते हैं?
वो ठीक है, अग्निवीर चल रहा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अग्निवीर से पहले जो हम लोग का भर्ती हुआ था, जो अग्निवीर से पहले हम लोग का जो प्रक्रिया हुआ था आर्मी वाले, उसको पेंडिंग जो अभी पड़ा हुआ है उसको सरकार से निवेदन है कि उसको प्रक्रिया को शुरू कर दे, हम लोग का एग्जाम ले ले।
लेकिन हम लोग को अग्निवीर से कोई
तो अभी तक सरकार की तरफ से कोई प्रक्रिया प्रतिक्रिया आप लोगों को मिली है या फिर आप लोग अभी?
राजनाथ सिंह पहले बोले थे आके यूपी में एक बार सर आए थे, रामदेव सर थे, सब कोई बैठा हुआ था, तो सर बोले कि आप लोग की बात सुनी जाएगी, जल्दी आप लोगों को खुशखबरी दिया जाएगा। उसके बाद एक महीने के बाद सरकार रद्द कर दी, खारिज कर दी उसको।
उसको उनका दो मिनट लगा रद्द करने में।
कोई एक्शन लिया नहीं गया।
जनवरी दो हज़ार इक्कीस में हम लोग को भर्ती निकली, मेडिकल हुआ उसी समय, उस समय हम लोग को एडमिट कार्ड मिला, पच्चीस अप्रैल को एग्जाम होगी, लेकिन उस समय कोरोना की वजह से नहीं हो पाया एग्जाम। फिर पच्चीस जुलाई को एग्जाम डेट मिला, एडमिट कार्ड मिला, लेकिन उस समय भी कोरोना का बहाना करके एग्जाम रद्द कर दिया गया। लेकिन कोरोना में रैली रैली होती थी, इलेक्शन होता था, लेकिन हम लोग एग्जाम नहीं करा पाई गवर्नमेंट। ले अब कुछ जब उनसे राजनाथ सिंह जी से हम लोग जब मिले, कुछ भाइयों मिले थे, तो उस समय वो बोले कि कुछ दिनों के बाद हम करा देंगे भर्ती, आपकी पूरी होगी, जैसे सिर्फ कोरोना कम हो जाएगी भर्ती पूरी हो जाएगी। लेकिन जून दो हज़ार बाईस में लाते हैं अग्निवीर, बोलते हैं इसके चलते हम आपकी पूरी भर्ती रद्द करते हैं। आ, हम हमको उस अग्निवीर से कोई दिक्कत नहीं है, हम लोगों को सिर्फ जो हम लोग को प्रोसेस बचा था आप उसकी पूरा कर दीजिए। अग्निवीर अच्छी है, ठीक है, लाइए आप उसको। जो जी डी को सिर्फ वो बोले थे कि दो साल की छूट देंगे हम जी डी सभी भर्ती को, लेकिन जी डी को वो दो साल दे दिए। टेक्निकल, क्लर्क क्लर्क और ट्रेडमैन को छूट नहीं मिला, हम लोग को दोबारा भर्ती देखने का मौका भी नहीं मिला अग्निवीर के थ्रू। लेकिन हमको कोई दिक्कत नहीं, जो हमारी पुरानी भर्ती तो वो हमको पूरा करा दे। सरकार से आज भी आग्रह यही है कि हम लोग को पूरा करा दे। बहुत दो दो साल एकेडमी में रहे, पैसा तीन से चार चार लाख रुपया पर बच्चा खर्चा हो गया।
आप कहाँ से बिलोंग करते हैं?
चंपारण बिहार से, चंपारण बिहार से जी, किसान मजदूर मजदूर के लड़के हैं हम लोग।
चंपारण बिहार से। जी जी,
तो आपको क्या लगता है कि सरकार की ये जो सारी नीतियां हैं किसानों के प्रति हो या आर्मी में अग्निवीर लाना हो, इस पर आपकी क्या राय है? क्या सरकार गरीबों को, किसानों को दबाने की कोशिश कर रही है या किस तरीके से आप इसको देखते हैं?
सरकार सिर्फ किसान और किसान मजदूर को वो सिर्फ उसको नीचे कर रही है।
तानाशाह हो गई है, तानाशाही कर रही है सरकार।
बोल रहे हैं किसान को हम अच्छा कर रहे हैं, मजदूर को अच्छा, कहीं कुछ नहीं कर रही है, सिर्फ बर्बाद कर रही है। हम सब युवाओं के बर्बाद किया है, आज उन्हीं का दिन है कि बर्बाद है हम लोग।
सरकार बिल्कुल तानाशाही कर रही है, गरीब मजदूरों की बिल्कुल नहीं सुन रही है और अपना दिखावा कर रही है। सिर्फ राम मंदिर बना दिया, राम मंदिर का वैसे ही बहुत कलेक्शन आया, आपने क्या कर दिया उसमें? हम एयरफोर्स के बच्चे हैं, दो हज़ार बीस के अंदर हमारा फॉर्म लगा, नवंबर दो हज़ार बीस में हमारा एग्जाम हुआ है, जनवरी फरवरी में मेडिकल फिजिकल हुआ और उसके बाद मार्च मई अब मई के अंदर हमारी ज्वाइनिंग होनी थी। तब हमें ये बोला गया कि कुछ राजनीतिक कारणों के कारण आपकी ज्वाइनिंग में डिले है, तो और हमें इस तरह से एक साल तक लटका के रखा है। हम लोग वेट करते रहे कि ठीक है चलो वो ज्वाइनिंग होगी, कुछ कारण हो सकते हैं, लेकिन जब जून के अंदर हमारी भर्तियां रद्द कर दी गई, हमारा क्या कसूर था? हमने मेहनत नहीं की, हमने एग्जाम दिया है, फिजिकल दिया है, क्या हमारे पैसे बर्बाद नहीं हुए थे? हमारे घर वालों ने कर्ज ले लेकर के हमको कोचिंगों में डाला, एक लाख दो लाख रुपए हमने फीस भरी है, हम कहाँ से कर्ज दे वो घर वालों?
और कितने आप लोगों ने कितने समय तक तैयारी की है इस एग्ज़ाम के लिए? कितना समय लगा आपको ये सब क्लियर करने में, मेडिकल और ये पूरा प्रोसेस कितने वक्त का था?
हमने दो हज़ार उन्नीस में ट्वेल्थ पास किया, उसके बाद ही हम एयरफोर्स की तैयारी के लग गए थे। लगभग एक साल से डेढ़ साल हमने तैयारी की, तब हमारा रिटर्न एग्जाम क्लियर हुआ और उसके बाद हमने छः महीने हमारे मेडिकल फिजिकल वगैरह में हो गए। हम राजस्थान के रहने वाले, हमारा फिजिकल गुवाहाटी हुआ था। कितना रेंट लगा, कितना किराया, कितना खर्चा, सब कर्ज में ले लेकर के हमने, ताकि ठीक है चलो कुछ समय बाद अच्छे दिन आ जाएंगे। अब हम वो कर्ज कहाँ से चुकाएं? ना हमारे पास कोई रोजगार है, हमारी एज भी निकल गई है। तो सरकार को सोचना चाहिए कम से कम इन बच्चों ने मेहनत की, इनकी मेहनत का फल तो इनको दें।
यानी कि पूरा आपका दो साल की जो मेहनत थी वो सरकार एक योजना लेकर के आई और सब पे पानी फेर दिया गया। और आप कब से तैयारी कर रहे हैं?
मैम दो हज़ार सोलह से
दो हज़ार सोलह से तैयारी कर रहे हैं मैम, पाँच छः साल तैयारी करने के बाद लास्ट में तो भर्ती निकला था, वो भी सरकार ने रद्द कर दिया उसको भी।
पाँच साल छः साल तैयारी करते हैं तब लास्ट प्रोसेस तक जाते हैं। उसके बाद हम लोग के साथ ये चीज़ हुआ। पाँच साल छः साल रनिंग करता है, चार बजे सुबह में लोग जगते हैं, हम लोग रोड पे जाते हैं, ग्राउंड में जाते हैं, मेहनत करते हैं।
बस मैम सरकार।
तो अब लग रहा है कि इस तरीके से सरकार आपकी बात सुनेगी कुछ?
रिक्वेस्ट तो कर रहे हैं गवर्नमेंट से कि कर दे हमारी प्रोसेस फाइनल कर दे, जब तक वर्दी नहीं मिलेगी, जब तक वर्दी नहीं मिलेगी।
मेरा नाम दीपक पटवाल है, मैं उत्तराखंड अल्मोड़ा ज़िले से आया हूँ और मेरा ए आर ओ पड़ता है, ए आर ओ अल्मोड़ा। तो मैंने दो हज़ार इक्कीस फरवरी में भर्ती मारी, चौबीस फरवरी को। मेरा एक्सीलेंट फिजिकल है और मैंने एन सी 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 होल्डर हूँ, जिस मेरा पेपर अभी तक नहीं कराया गया। बार बार तीस मार्च को इन्होंने पेपर करवाया दो हज़ार इक्कीस में, उसके बाद इन्होंने हमारा तीस अप्रैल या पच्चीस अप्रैल के बीच में था, उसके बाद इन्होंने डेट देते गए देते गए, हर महीने डेट देते थे। जबकि मुझे मेडिकल में इन्होंने अनफिट किया था, मैं बरेली एम एच बरेली जाके अपना फिट करवा के आया था। मेरी सरकार से यही विनती है कि मेरा एग्ज़ाम कराया जाए, मुझे भर्ती होना भाई किसी भी कीमत पे।
आप आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी किसान है, गांव में किसान करते हैं, हमारी खेत है जी।
तो क्या मतलब जो सरकार का ये जो ये जो रवैया है, जितनी भी आर्मी की भर्तियां हो या फिर किसानों के प्रति हो या गरीब तबके के प्रति हो, इसके प्रति आपकी क्या राय है?
ये कुछ नहीं जी, इनने बीच में अग्निवीर की योजना लाकर हमारे एक मिनट में यो कह दीजिए जितने सारे पेंडिंग हुए सब कैंसिल है। ऐसे कैसे कैंसिल है? हम डेढ़ साल से फिर हमें पागल क्यों बनाया? जब भी हमने राजनाथ सिंह पकड़ा, जब भी यूँ कह दे हाँ होगी होगी होगी, बार बार बोलते होगी होगी, कब होगी?
और अग्निवीर योजना को लेके क्या राय है आपकी? ये
अग्निवीर एक फ्रॉडी फ्रॉडी योजना है, हम कुछ ना है, खाली वैसी पागल। जो बच्चे बेचारे अब मजबूर हो गए वे कर रहे हैं, हमारी ओवर एज हो चुकी है, हम कहाँ जाएं अब? हमारा पेपर कराया जाए। हम तो हर बार आते हैं, जब भी कुछ ऐसा होता है हम हर बार वहीं खड़े रहते हैं, हमें अपना हक चाहिए भाई।
तो अब आप ये कह रहे हैं कि जब तक सरकार बात नहीं सुनेगी आप सब लोग यहीं बैठे रहेंगे?
बिल्कुल, मैं यहीं बैठा रहूँगा, फरीदाबाद में मेरा घर है, मैं यहीं बैठा हूँ जब तक मुझे ज्वाइनिंग ना मिलेगी यहाँ से। मेरा एन सी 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 है, मैं जाके ही जाऊँगा और क्या। मैंने चार साल काटे एन सी सी में।
तो लगता है इस तरीके से सरकार के ऊपर दबाव बनेगा और सरकार आपके पक्ष में कोई निर्णय लेगी?
अभी चुनाव आएंगे, सब पक्ष में आएंगे, Modi भी यहीं खड़ा होएगा, थोड़े दिन बाद देखते जाओ बस आप।
ठीक है, तो आपने सुना कि किस तरीके से युवाओं की राय है कि सरकार ने बहुत गलत किया है। किसी ने कोई दो हज़ार सोलह से मेहनत कर रहा था, किसी ने दो साल मेहनत की है, किसी ने चार साल मेहनत की है, किसी ने छः साल मेहनत की है, किसी के पिता ने कर्जा लेकर आ, उसको आर्मी आ, में भर्ती के लिए उसको बाहर भेजा पढ़ने के लिए। लेकिन ये सारे बच्चे यहाँ बैठे हुए हैं और इनका यही कहना है कि पुराने प्रोसेस के तहत हमारी भर्ती होनी चाहिए और जब तक नहीं होती है हम सब यहीं बैठे रहेंगे।